हेलो दोस्तों, मैं हूं gaurav एंड पिछले वीडियो के अंदर अपन ने क्या किया था, पिछले वीडियो के अंदर अपन ने सिंपल सा वाइल लूप देखा था जिसके अंदर अपन ने एक फाइल को रीड करके देखा था, राइट। इस वीडियो के अंदर अपन क्या करने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर अपन अनटिल लूप के बारे में देखने वाले हैं। तो अनटिल लूप क्या होता है उसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो वाइल लूप का पहले तो अपन ये देख लेते हैं, राइट। तो वाइल लूप कब एग्जीक्यूट होता था, जब ये कंडीशन ट्रू हो। तो वाइल लूप कब एग्जीक्यूट होता था, जब ये कंडीशन ट्रू हो। अब कई बार आपके सामने ऐसे सिनेरियो आ जाते हैं कि आपको लूप तब एग्जीक्यूट कराना है जब कंडीशन फॉल्स हो और तब तक एग्जीक्यूट कराना है जब तक कंडीशन ट्रू ना हो जाए। तो उस केस में आप लोग आओगे अनटिल लूप साइड। चलिए करके दिखा देता हूँ। चलिए फाइल बना ली मैंने, बिन स्लैश बैश। चलो मैं वापस वही कर रहा हूँ, मैं यूजर से इनपुट लूंगा और यूजर जो भी नंबर डाल देगा उस नंबर की मैं टेबल प्रिंट कराऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे कंडीशन क्या आई, इनिट नंबर वन है, तो सबसे पहले चेक करेगा one equal to ten, condition false. तो मैंने बताया था कि अनटिल लूप जो होता है वाइल का उल्टा है, तो यहाँ पे कंडीशन जैसे ही फॉल्स हुई तो ये पूरा एग्जीक्यूट होएगा, फिर दूसरी बार एग्जीक्यूट होएगा जब तक इस इनिट नंबर की वैल्यू टेन नहीं हो जाएगी, तो ten equal to ten, condition false, और फिर ये यहाँ पे आ जाएगा। तो अब आप देखो अपने को एक से लेके I mean now number तक ही अपने को टेबल दिखेगी, ठीक है, लाइक दो दो चार छः आठ और एटीन तक दिखेगी, ट्वेंटी नहीं दिखेगा। चलिए करवाते हैं बैश या फिर C H M O D plus X until loop dot S H dot slash until loop dot S H, please enter number two. और आप देखिए यहाँ पे एटीन तक आया, राइट, क्योंकि जैसे ही टेन हुआ, तो जैसे ही ये टेन हुआ इनिट नंबर की वैल्यू, तो वह बाहर निकल गया, उसने इस लूप को एग्जीक्यूट भी नहीं किया। तो अगर आपको टेन तक प्रिंट करानी है तो ये कर दीजिए इलेवन, और अभी आप देखिए टू एंड अभी ये ट्वेंटी तक हो गया। तो अनटिल लूप एकदम वाइल लूप है, वाइल लूप जैसा ही है, बस उसका उल्टा है। एंड बाकी सारे वही चीज़ है। यहाँ पे आप कंडीशंस लगा सकते हो, एन नंबर ऑफ कंडीशंस लगा सकते हो, बस ध्यान ये रहना चाहिए कि वो जो पूरी कंडीशन है वो कलेक्टिवली फॉल्स रिटर्न करनी चाहिए, ठीक है। आप एंड और ये सारी चीज़ यूज़ कर सकते हो, not use कर सकते हो, जो भी अपन ने पीछे पड़ा है। तो ऐसे सिंपल सा आप अनटिल लूप यूज़ कर सकते हो। ये चीज़ हो गई। एंड तो दोस्तों अनटिल लूप के बारे में इतना ही। अगले वीडियो में अपन बात करने वाले हैं फॉर लूप के बारे में। तो, तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.